क्या Omni Man और होमलैंडर पूरे एमसीयू को खत्म कर सकते हैं? जैसा कि हम सभी को पता है कि दोनों ही R-rated कैरेक्टर हैं और ये दो सुपर हीरो किसी पे भी रहम नहीं खाएंगे। अब चाहे वो कैरेक्टर कितना ही वीक हो या फिर कितना ही स्ट्रॉन्ग हो, जब तक इनका मोटिव पूरा नहीं होगा ये तब तक उनको छोड़ेंगे नहीं। तो कैसी कंडीशन में एमसीयू के सुपर हीरो इनको हरा सकते हैं? तो चलिए एमसीयू के सबसे पावरफुल सुपर हीरोज की बात करते हैं। पहले हम ironman की बात करते हैं। टोनी Omni Man और होमलैंडर के आगे एक मिनट सर्वाइव नहीं कर सकता, क्योंकि होमलैंडर उसके आर्मर को कुछ टाइम में ही मेल्ट कर देगा एंड अगर वो मेल्ट ना हुआ तो Omni Man उसके आर्मर को पूरा डिस्ट्रॉय कर देगा। इसके बाद अगर हम स्पाइडरमैन, होकाई और कैप जैसे सुपर हीरोज की बात करें तो होमलैंडर अपनी हीट विजन की पावर्स इनको एक साथ ही मार देगा। इसके बाद अगर हम एक्समैन की पूरी टीम की ओर देखें तो ये काफी अच्छा बैटल हो सकता है, बट अगर इनकी वजह से Omni Man को ज्यादा गुस्सा आया तो इनका भी सेम वही हाल होगा जो गार्डियन ऑफ the globe का हुआ। इसके बाद अगर हम thor, कैप्टन marvel और गाय की बात करें, इनके साथ साथ वर्टिव के डॉक्टर हकीम और डीसीयू के सुपरमैन को भी ले लेते हैं। अब आप ये कमेंट करें कि ये बैटल कौन जीतने वाला है, सुपरमैन और एमसीयू या फिर Omni Man और होमलैंडर, और ये बैटल प्रॉपर तरीके से R-rated होगा।